नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। दोस्तों आज का जो वीडियो होने वाला है आपका 200 क्वेश्चन का सेट होने वाला है। आज की वीडियो में हम देखेंगे सेट नंबर 14 देखेंगे और सेट नंबर 15 देखेंगे, ठीक है। और आज से आप सभी लोग का EduTeria का जो आपका वॉल्यूम 3 आपका प्रैक्टिस सेट आया था EduTeria का, यह आज खत्म हो जाएगा। तो अभी क्या है कि करंट अफेयर का यहाँ पर देखा जाए तो आपका यहाँ पे 390 क्वेश्चन करीबन यहाँ पे अपलोड कर दिया गया है, तो उसको आप देख लीजिएगा, मास्टर वीडियो बना करके अपलोड कर दिया गया है, इसी बुक का है। तो हर एक सेट में आपका 25 से 26 क्वेश्चन दिया गया है, तो सभी को अलग से कलेक्ट करके बनाया गया है ताकि आपको करंट अफेयर में अच्छा रिवीजन करने का यहाँ पे हो सके। तो चलिए आज का क्वेश्चन शुरू कर लेते हैं। आज का पहला क्वेश्चन क्या है देखेंगे। बोला गया कि हाल ही में भारत का पहला खाद्य सुरक्षा संग्रहालय कहाँ पर खोला गया है? तो ये कहाँ पर खोला गया है तो आप सभी लोग याद रखिएगा, सही आंसर आपका हो जाएगा option B Tamil Nadu. Next question है क्वेश्चन नंबर 2, बोला गया है कि निम्नलिखित में से किस तिथि को राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस मनाया जाता है? राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस जो है मनाया जाता है, तो ये आपका 2 नवंबर को मनाया जाता है, जो कि ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला है किस राज्य सरकार द्वारा उत्तम बीज उत्तम बीज पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है आपका हरियाणा के द्वारा, जो कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसे बसवश्री बसवश्री पुरस्कार द्वारा इक्कीस सम्मानित किया गया है? तो ये जो सम्मानित किया गया है आपका पुनीत राजकुमार को, जो कि ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस राज्य ने देश का पहला बांस से निर्मित क्रिकेट बैट तैयार किया है? तो बांस से निर्मित बैट जो है तैयार किया गया है त्रिपुरा के द्वारा, जो कि ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुस्तक the cinema of Satyajit Ray किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो भास्कर चट्टोपाध्याय हो जाएगा, जो कि 6 का ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पहला rooftop drive drive in movie theatre का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो जो इसका उद्घाटन है याद रखिएगा मुंबई में किया गया है, जो कि ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस बैंक ने पेंशन धारकों के लिए वीडियो वीडियो लाइफ सर्टिफिकेट की सुविधा की शुरुआत किया है? तो ये जो शुरुआत किया गया है एसबीआई के द्वारा शुरुआत किया है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, बोला गया है कि राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये किसको बनाया गया है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा अरमाने गिरिधर, अरमाने गिरिधर। इसका Pdf आपको मिल जाएगा पूरा डिटेल के साथ, तो telegram group को आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। राजीव गांधी यानी राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान असम का नाम बदल करके क्या रख दिया गया है? तो आपको पता ही होगा, सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए औरंग राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा, जो कि 10 का ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की सोहराई खोवर पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया है? तो ये आपका जीआई टैग दिया गया है झारखंड को, जो कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि कोविड पोर्टल को निम्न में से किसके द्वारा लॉन्च किया गया है?
तो आंसर याद रखिएगा नीति आयोग हो जाएगा, यानी ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के व्यापक आर्थिक सहयोग और भागीदारी हेतु भारत ने 2021 में किस देश के साथ समझौता किया है? तो ये जो समझौता किया गया है याद रखिएगा मॉरिशस के साथ, जो कि ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के संयुक्त सैन्य अभ्यास साझा भाग्य 2021 में कौन सा देश शामिल नहीं है? तो कौन सा देश है जो इसमें आपका शामिल नहीं है? तो नेपाल जो है इसमें आपका शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की समावेशी इंटरनेट सूचकांक 2021 में कौन सा देश प्रथम स्थान पर है? तो प्रथम स्थान की अगर बात करें तो ये आपका स्वीडन हो जाएगा, जो कि 15 का ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के फीफा अंडर 17 पुरुष विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो ये कहाँ पर किया जाएगा? तो ये आपका पेरू में किया जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17। बोला गया है कि आरएसएस बिल्डिंग इंडिया थ्रू सेवा पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका आंसर याद रखिएगा ये आपका हो जाएगा सुधांशु मित्तल हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। तो सही आंसर आपका सत्रह का देखा जाए तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा सुधांशु मित्तल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर अठारह। बोला गया कि उनतीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस को मनाए गए विश्व हृदय दिवस का विषय क्या था? यहाँ पर विश्व हृदय दिवस का विषय पूछा गया है। तो आपका यूज यानी use heart to connect option आपका क्या हो जाएगा, ए सही आंसर हो जाएगा। बजट दो हज़ार इक्कीस बाईस में पहली डिजिटल गणना जनगणना हेतु कितनी राशि आवंटित की गई है? तो यहाँ पर जो राशि अगर देखा जाए तो यहाँ पे आपका हो जाएगा तीन हज़ार सात सौ अड़सठ करोड़ हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोक्यो ओलंपिक 2021 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो यहाँ पर टोक्यो ओलंपिक के बारे में पूछा गया है, तो आप सभी लोग आंसर याद रखिएगा आपका सात यहाँ पर पदक जीता गया है। और भा, भारत तालिका में अगर देखा जाए तो यहाँ पर फोर्टी एटवें स्थान पर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोला गया है कैनो विश्व प्रेस स्वतंत्रता स्वतंत्रता पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है आपका मारिया रेसा। क्या हो जाएगा? मारिया रेसा को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो ब्रांड एम्बेसडर याद रखिएगा रणवीर सिंह हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि वर्तमान में भारत के ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? ग्रामीण विकास मंत्री याद रखिएगा गिरिराज सिंह हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक समीक्षा दो हज़ार बीस इक्कीस के अनुसार मांस उत्पादन में भारत का स्थान क्या है? तो मांस उत्पादन में देखा जाए तो यह आपका पांचवां स्थान है, जो कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एनटीपीसी ने कब तक 60 गीगावाट नवीनीकरणीय ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य रखा है? तो ये आपका लक्ष्य रखा गया है 2032 तक, जो कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला गया है कि यहाँ पर इकतालीस ग्यारह छः में वह कौन सी सबसे छोटी, यानी ये आपका मैथ का क्वेश्चन है तो आप सब लोग याद रखिएगा, इसका मैं आपको pdf दे दूंगा तो pdf के थ्रू आप इसको अच्छे से लगा पाएंगे, ठीक है। तो चलिए थर्टी वन देख लेते हैं। बोला गया है कि निम्न में से कौन सा पावर स्टेशन चंबल घाटी परियोजना से संबंधित है? चंबल घाटी परियोजना से संबंधित है तो ये आपका हो जाएगा option B Gandhi Sagar. Next question है कि सोना के उत्पादन में भारत का कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहता है? तो या फिर रखा गया है, तो देखा जाए तो ये आपका है सोना के उत्पादन में कर्नाटक। क्या हो जाएगा? कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अखिल भारतीय खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना कब किया गया था? तो ये कब किया गया था? तो 1900 देखा जाए तो चौवन में किया गया था, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धौली गंगा तथा विष्णु गंगा का संगम कहाँ पर होता है? धौली गंगा तथा विष्णु गंगा का संगम जो है कहाँ पर होता है? तो ऑप्शन के हिसाब से देखा जाए तो आपका उपयुक्त में से कोई भी नहीं हो जाएगा, लेकिन अगर याद रखेंगे धौली गंगा तथा विष्णु गंगा का जो संगम होता है ये आपका विष्णु प्रयाग में होता है, तो आप, आप इस पॉइंट को अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के दिए गए विकल्पों में से कौन सा राज्य म्यांमार के साथ सीमा साझा नहीं करता है? तो ये आपका नहीं करता है मेघालय। क्या हो जाएगा? मेघालय। नेक्स्ट क्वेश्चन के जीवित जड़ पुल कहाँ पर स्थित है? जीवित जड़ पुल जो है ये आपका देखा जाए तो मेघालय में स्थित है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के निम्न में से कौन सा दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित नहीं है? तो देखिए हिमाचल प्रदेश की अगर हम बात करें तो याद रखिएगा ये आपका बोमडिला हो जाएगा। बोमडिला कहाँ पर है तो आप कमेंट करके बताइएगा। बोमडिला अगर देखा जाए तो ये आपका अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। बाकी आपका सीप किला, रोहतास सॉरी रोहतांग और बड़ालाचा ये सब आपका हिमाचल प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारत का कौन सा बंदरगाह पश्चिमी तट पर स्थित नहीं है? तो ये आपका स्थित नहीं है एन्नौर। क्या हो जाएगा? एन्नौर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा आदिवासी समुदाय निग्रीटो प्रजाति का है? निग्रीटो प्रजाति का है तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी सेमांग। क्या हो जाएगा? सेमांग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए बिहार, ग्यारह सौ छह करीबन देखने को मिलता है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन के दिए गए विकल्पों में से कौन सा गांधीवादी अर्थव्यवस्था का मूल शब्द नहीं है? तो ये आपका हो जाएगा केंद्रीकृत उत्पादन। क्या हो जाएगा? ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि सी आर आर का संक्षिप्त रूप क्या है? यहाँ पर फुल फॉर्म पूछा गया है सी आर आर का, तो आपका यहाँ पे हो जाएगा option C cash reserve ratio. Option आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? ए सही आंसर हो जाएगा। दिए गए विकल्पों में से कौन महारत्न कंपनी नहीं है? तो महारत्न कंपनी याद रखिएगा नालको हो जाएगा। नालको महारत्न कंपनी नहीं है, ये आपका नवरत्न कंपनी के अंतर्गत आता है, जबकि N T P C, O N G C, I O C, भेल, गेल ये सब आपका महारत्न कंपनी के अंतर्गत आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि भारतीय औद्योगिक पुनर्विचार बैंक की स्थापना कब किया गया था? तो ये आपका किया गया था 1985 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जानकी रमन यानी जानकी रमन जानकी रमन समिति का संबंध किससे है? जानकी रमन समिति का जो संबंध है याद रखिएगा ये आपका है प्रतिभूति घोटाला। ऑप्शन आपका बी सही आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा सर्वप्रथम तत्वों को धातु तथा अधातु नामक दो वर्गों में वर्गीकृत किया गया है? तो 46 का हो जाएगा आपका ऑप्शन ए वर्जिलियस। क्या हो जाएगा? वर्जिलियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कांच का हरा रंग निम्न में से किसके कारण होता है? कांच का हरा रंग निम्न में से किसके कारण होता है? तो ये आपका होता है सोडियम क्रोमेट। क्या हो जाएगा? सोडियम क्रोमेट करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा आवेश रहित है? तो आवेश रहित है याद रखिएगा न्यूट्रॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस निम्नलिखित में से किससे बनाया जाता है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है ये आप देखा जाए तो जिप्सम हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हीरा निम्न में से किसका अवरूप है? तो हीरा देखा जाए तो एक प्रकार से आपका कार्बन का एक अवरूप है, ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला गया किसी रासायनिक यौगिक की लघुत्तम इकाई क्या है? तो रासायनिक यौगिक का लघुत्तम इकाई देखा जाए तो ये आपका परमाणु हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। सुपरसोनिक जेट की चाल पूछा गया है, तो सुपरसोनिक जेट की अगर चाल देखा जाए तो ध्वनि के वेग से अधिक होता है, जो कि ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि विद्युत गति की इकाई निम्न में से है, तो ये आपका हो जाएगा वोल्ट। अगला है कि 100 डिग्री सेल्सियस निम्न में से किसके बराबर होता है? तो ये देखा जाए तो आपका चौवन है, तो चौवन का हो जाएगा आपका ऑप्शन डी 212 डिग्री फ़ारेनहाइट पे हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया कि समतल दर्पण में वस्तु दो मीटर की दूरी पर रखी गई है, तो उसके प्रतिबिंब तथा वस्तु के बीच की दूरी क्या होगी, यानी कितना मीटर होगा? तो चार मीटर हो जाएगा, यानी ए सही आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि वर्षा की बूंद गोलाकार होने का कारण क्या है? तो ये देखा जाए तो आपका पृष्ठ तनाव के कारण ही आपका वर्षा के जो बूंद होता है ये गोलाकार हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 57 बोला गया है कि नियत वेग से गतिशील ट्रेन में इंजन की ओर मुंह करके बैठा एक यात्री एक गेंद ऊपर की ओर उछालता है, तो गेंद आपस यानी गेंद जो है वापस आएगी, तो गेंद जो है वापस आएगा यात्री के हाथ में, क्योंकि ट्रेन और बॉल दोनों साथ में ही चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि लहू के शर्करा का स्तर कम करने वाला हार्मोन, तो सही आंसर देखा जाए तो अंठावन का उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, इंसुलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि परावर्तित क्रियाओं का संचालन निम्न में से कौन करता है? तो ये कौन करता है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी रीढ़ रज्जु हो जाएगा, जो कि बी सही आंसर हो जाएगा। एक वयस्क मनुष्य के मस्तिष्क का द्रव्यमान लगभग कितना होता है?
तो साठ का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी चौदह सौ ग्राम, कहीं कहीं चौदह सौ पचास ग्राम भी देखने को मिल जाता है, तो आप लमसम में इतना कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्न में से कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को एथेनॉल में परिवर्तित करता है? तो ये आपका करता है ऑप्शन डी ईस्ट करता है, ईस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की पचा हुआ भोजन किसकी दीवारों द्वारा अवशोषित किया जाता है? तो ये आपका किया जाता है हिल, क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू का हो जाएगा इलियम, क्या हो जाएगा इलियम हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री बोला गया कि मानव शरीर में पाचन के लिए कौन सी सहायक ग्रंथि उपस्थित होती है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी जठर, क्या हो जाएगा जठर। नेक्स्ट क्वेश्चन के डीएनए में एक हेलिक्स की लंबाई होती है, तो ये आपका होता है ऑप्शन सी चौंतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन कि मानव अंडा मानव अंडाणु में क्रोमोजोमों की संख्या कितनी होती है? तो यहाँ पर क्रोमोसोमों की संख्या पूछा गया है, तो ये आपका छियालीस होता है, जो कि फोर्टी सिक्स हो जाएगा। भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट, सभी को पता है, शुरुआत में जब आप पढ़ेंगे तो भारतीय संविधान जो है कब लागू हुआ था, तो छाछठ का हो जाएगा आपका 26 जनवरी 1950 में ये लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि भारत का राष्ट्रपति अनुपस्थित हो एवं उपराष्ट्रपति भी देश से बाहर हो तो राष्ट्रपति का कार्यभार जो है कौन संभालेगा? तो कौन संभालेगा? तो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश जो है इस पद को संभालेगा, जो कि ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि राष्ट्रपति बनने के लिए आयु सीमा कितना रखा गया है? तो आयु सीमा जो है ये आपका 35 वर्ष रखा गया है। अगर आप प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं तो 25 वर्ष होना चाहिए था, और अगर एक होता है राज्यसभा का तो राज्यसभा का 30 वर्ष होना चाहिए था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस संशोधन द्वारा समाजवादी एवं धर्मनिरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया है? तो ये जो जोड़ा गया है 69 का हो जाएगा ऑप्शन बी, बयालीसवां संविधान संशोधन, जो आपका 1976 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारतीय संविधान में कैबिनेट शब्द का प्रयोग केवल एक जगह पर किया गया है, ये कब किया गया था, मतलब कौन से अनुच्छेद में किया गया है? तो 70 का हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ बावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि राज्य में अध्यादेश किसके द्वारा लागू किया जा सकता है? तो राज्य में अध्यादेश जो है ये देखा जाए तो राज्य का राज्यपाल ही आपका लागू कर सकता है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे भारत सरकार का प्रथम विधि सरकारी समझा जाता है? भारत सरकार का प्रथम विधि सरकारी सॉरी विधि अधिकारी समझा जाता है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो बहत्तर का हो जाएगा आपका ऑप्शन ए महान्यायवादी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संवैधानिक सलाहकार आप सभी लोग याद रखिएगा, आपका उत्तर हो जाएगा B N Rao. Next question क्या है कि अनुसूची ग्यारहवें के द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को कितने विषयों पर नियमित करने का अधिकार दिया गया है?
तो चौहत्तर का हो जाएगा ऑप्शन डी उनतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, बोला गया कि भारतीय संविधान में संघीय ढांचा का विचार कहाँ से लिया गया है? तो ये जो है सेवेंटी फाइव का देखा जाए तो ये कनाडा से लिया गया है, जो कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्न में से किस एक को पहले मुख्य रूप से सम्मिलित नहीं किया गया था? तो ऑप्शन के हिसाब से बताइएगा पहले कौन सा सम्मिलित नहीं किया गया था। तो छिहत्तर का आपका हो जाएगा ऑप्शन डी समाजवाद और धर्मनिरपेक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि परमतः आपात स्थिति की घोषणा कितने समयकाल के लिए की जा, मतलब समयकाल के लिए सीमित की जा सकती है? तो सही आंसर आपका देखा जाए छहत्तर का तो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा छः माह। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि महात्मा बुद्ध ने अपना पहला धर्म चक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया था? तो ये आपका दिया गया था आपका ऑप्शन बी सारनाथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र कितने अधिकरणों में विभाजित था? तो ये देखा जाए तो 79 का हो जाएगा आपका ऑप्शन डी 15, क्या हो जाएगा 15। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अजात शत्रु निम्न में से किस वंश से संबंधित था? अजात शत्रु, तो आप सभी लोग याद रखिएगा 80 का आपका क्या हो जाएगा बताइएगा। तो 80 का आपका हो जाएगा हर्यक वंश, क्या हो जाएगा हर्यक वंश। अगला है कि निम्नलिखित में से गुप्त सम्राट कौन था जिसने हूणों को पराजित किया था? तो हूणों को पराजित किसने किया था? तो आप सभी लोग याद रखिएगा स्कंदगुप्त, जो कि ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा तो बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं है? तो बयासी का आपका हो जाएगा option D V S Smith. Next question क्या है, ये आपका बोला गया है कि न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड लेख श्रृंखला अठारह सौ तिरानवे से लेकर चौरानवे के बीच में सर्वहारा वर्ग के साथ संपर्क से बाहर होने के लिए कांग्रेस की आलोचना की गई, इन लेखों के लेखक कौन था? तो आप सभी लोग याद रखिएगा 83 का हो जाएगा अरविंद घोष। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा गोल में सम्मेलन 1932 में हुआ था? तो सभी को पता है पहले 30 में हुआ था, दूसरा आपका 31 में हुआ था और तीसरा आपका यहाँ पे 32 में हुआ था। तो चौरासी का आपका उत्तर यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीसरा हो जाएगा। अगला है कि बंग भंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? तो बंग भंग के बाद जो है ये आपका हुआ था स्वदेशी आंदोलन, जो कि ऑप्शन आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला है कि भारतीय क्रांति की जननी किसे कहा जाता है? भारतीय क्रांति की जननी जो है ये कहा जाता है आपका मैडम भिखाजी रुस्तम कामा को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्था निम्न में से कौन सी थी? यानी सबसे पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पूछा गया है, तो 87 का हो जाएगा आपका इंडियन एसोसिएशन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत में कागज़ का प्रयोग सर्वप्रथम कब से प्रारंभ हुआ है? तो कौन सी शताब्दी पूछा गया है, तो ये आपका हो जाएगा 12वीं शताब्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जिस समय इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था उस समय मुगल बादशाह कौन था? तो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की अगर हम बात करें तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए अकबर। क्या हो जाएगा? अकबर, करीबन ये 1600 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि शिवाजी के शासनकाल में विदेशी मंत्री के नाम से जाना जाता था कौन? तो 90 का आपका हो जाएगा ऑप्शन डी सुमंत हो जाएगा। अगला है कि रूस एवं फिनलैंड की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा को क्या कहा जाता था? तो सही आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा इक्यानवे का आपका हो जाएगा, बताइएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा माइनर हिम रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपका मिलान करके बताना है, तो चलिए देख लेते हैं। जापान आपका यहाँ पर बोला गया है देश और राष्ट्रीय पशु और पक्षी दिया गया है, तो जापान का आपका हो जाएगा आईविस हो जाएगा, और यहाँ पर देखा जाए कनाडा का आपका हो जाएगा गंजा ईगल, भारत का आपका देखा जाए तो क्या हो जाएगा बाघ हो जाएगा, और ऑस्ट्रेलिया का कंगारू हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि बोला गया कि सेंट्रल एक्सटर्नल लेंजा डिपार्टमेंट निम्नलिखित में से किस देश की गुप्तचर संस्थाएं हैं? तो आंसर याद रखिएगा चीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा अभिकरण का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये देखा जाए तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, यानी नहीं ऑस्ट्रेलिया नहीं ऑस्ट्रिया दिया गया है, ऑस्ट्रिया। अगला कि विश्व प्रवासी पक्षी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है याद रखिएगा 8 मई को। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96 बोला गया गिद्ध संरक्षण परियोजना को किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो ये आपका प्रारंभ किया गया था 2006 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पारिस्थितिकीय का जनक किसे कहा जाता है? तो ये आपका कहा जाता है आपका रामदेव मिश्रा को, जो कि ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है याद रखिएगा 2 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका स्थित है जेनेवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व वानिकी दिवस जो है याद रखिएगा एक इक्कीस मार्च को मनाया जाता है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। तो इसका Pdf आप देखिएगा, यहाँ पर आपका व्याख्या के साथ आपको Pdf में ऐड कर दिया गया है। अब हम देखेंगे सेट नंबर पंद्रह देखेंगे, ठीक है, यहाँ से आपका सेट नंबर पंद्रह स्टार्ट हो जाता है। चलिए शुरू करते हैं। बोला गया किस राज्य सरकार द्वारा विश्व का पहला FIFA for school programme launch किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट, तो आप सब लोग याद रखिएगा, ये आपका हो जाएगा option D Odisha. Next question क्या है कि हाल ही के दिनों में चर्चा में रही पुस्तक एम्स में एक जंग लड़ते हुए लेखक कौन है?
तो आप सभी लोग याद रखिएगा रमेश पोखरियाल हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला है कि भारतीय मूल के किस व्यक्ति को कनाडा का रक्षा मंत्री बनाया गया है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए अनीता आनंद। क्या हो जाएगा? अनीता आनंद हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि शहर ने city with most sustainable transport system award जीता है? तो ये जो है याद रखिएगा चौथे का आपका हो जाएगा ऑप्शन सी कोची। क्या हो जाएगा? कोची। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये कहाँ पर स्थापित किया गया है? तो ये आपका केरला में किया गया है, जो कि ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि कौन सा देश ओपन स्काई संधि से हाल ही में बाहर हो गया है? तो ओपन स्काई संधि से हाल ही में बाहर हो गया है ये रूस। क्या हो जाएगा? रूस। हाल ही में किस राज्य के चिन्नौर चावल को जीआई टैग दिया गया है? तो चिन्नौर, तो चिन्नौर याद रखिएगा, इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सातवें का ऑप्शन डी हो जाएगा मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि व्यक्तिगत स्वास्थ्य सूचकांक दो हज़ार इक्कीस में भारत का स्थान क्या है? तो स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो भारत का स्थान आपका दस नंबर पर है, जो कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि चौथा युवा ओलंपिक खेल का आयोजन दो हज़ार छब्बीस में कहाँ किया जाएगा? तो ये कहाँ पर किया जाएगा? तो ये आपका सेनेगल में किया जाएगा, जो कि नौवें का देखा जाए तो ए सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि टोक्यो पैरालंपिक 2020 में रजत पदक जीतने वाले प्रवीण कुमार का संबंध किस खेल से है? तो प्रवीण कुमार का जो संबंध है याद रखिएगा ऊंची कूद से होना चाहिए था। हाँ सही है, ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में अंतर्राष्ट्रीय लूनर रिसर्च स्टेशन स्थापित करने हेतु किस देश के साथ समझौता किया है? तो ग्यारह का सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए चीन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस दो हज़ार इक्कीस का थीम विषय क्या था? तो इसका थीम विषय याद रखिएगा ये आपका हो जाएगा बारह का option B tag line sorry tackling plastic pollution हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि बोला गया है कि समसपुर समक्ष समसपुर पक्षी अभ्यारण्य जो हाल ही में चर्चा में रहा है वो कहाँ पर स्थित है? तो वो देखा जाए तो आपका रायबरेली में स्थित है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस तमिल फिल्म को I F F I दो हज़ार इक्कीस में पर सर्व, आपकी जगह फिर से देख लेते हैं, थोड़ा सा मिस्टेक हो जाता है कभी कभी पढ़ने में। बोला गया किस तमिल फिल्म को I F F I दो हज़ार इक्कीस में प्रदर्शन हेतु चुना गया है? तो ये आपका चुना गया है कुंजगल को, जो कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने दुआरे राशन योजना की शुरुआत किया है? दुआरे राशन याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, अच्छा क्वेश्चन है, ये आपका पश्चिम बंगाल हो जाएगा, ए उत्तर हो जाएगा। निम्न में से किस गांव को U N W T O द्वारा सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में चुना गया है? तो ये आपका चुना गया है ऑप्शन ए यानी पोचमपल्ली हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारतीय रेलवे के पहले पॉड होटल का उद्घाटन किस रेलवे स्टेशन पर किया गया है? तो सत्रह का उत्तर आपका हो जाएगा option B Mumbai central railway station हो जाएगा, सत्रह का आपका बी उत्तर हो जाएगा।
अगला है कि हाल ही में किस देश ने वन ग्लोबल वियतनाम शिखर सम्मेलन की मेजबानी किया है? तो 18 का उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए फ्रांस। क्या हो जाएगा? फ्रांस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किसे हाल ही में एमनेस्टी इंटरनेशनल का नया महासचिव नियुक्त किया गया है? किसको? तो ये नियुक्त किया गया है आपका ऑप्शन सी यानी एग्नेस कैलमर्ड हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के पहले पर्यावरण मंत्री का निधन हो गया है, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम आप सभी लोग याद रखिएगा। ट्वेंटी का आपका हो जाएगा दिग्विजय सिंह झाला, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। किसके द्वारा वेटलैंड ऑफ इंडिया पोर्टल को लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है आपका भूपेंद्र यादव हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कि 2021 के लिए अर्थशास्त्र का नोबेल किसे दिया गया है? तो ये नोबेल दिया गया है आपका देखा जाए तो डेविड कार्ड हो जाएगा, जोशुआ एग्रिस्ट हो जाएगा और गोइडो इम्बेंस हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका उपयुक्त सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि दुनिया के पहली स्वचालित चालक रहित ट्रेन का अनावरण किस देश ने किया है? जर्मनी। अगला क्वेश्चन क्या है कि international energy international energy agency ने हाल ही में किस देश को पूर्णकालिक सदस्य बनने हेतु आमंत्रित किया है? तो 24 का उत्तर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा, भारत। क्या हो जाएगा? भारत। हाल ही में किसने मिस अर्थ इंडिया 2021 का खिताब जीता है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा option A Rashmi Madhuri, Rashmi Madhuri. Next question क्या है कि 28 सेंटीमीटर व्यास के, ये सब आपका मैथ का क्वेश्चन है तो इसको आप अच्छे से लगा लीजिएगा, डिटेल भी मिल जाएगा आपको यहाँ पर, ठीक है। बोला गया कि दिए गए विकल्पों में से किस नदी का बहाव पंजाब में नहीं है? तो बहाव जो पूछा गया है पंजाब में नहीं है तो आपका ताप्ती, ताप्ती का जो बहाव ये पंजाब का नहीं है, तो ताप्ती नदी का बहाव मध्य प्रदेश, गुजरात तथा महाराष्ट्र राज्य में है। अगला क्वेश्चन है, बोला गया है कि कौन सा राज्य समूह भाखड़ा नांगल परियोजना से जल पर, जल प्राप्त करता है? तो भाखड़ा नांगल सतलज नदी से संबंधित है, तो 32 का उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। सॉरी बत्तीस है ना, तो बत्तीस का सी कहाँ से होगा, ए न होगा, हरियाणा, पंजाब और राजस्थान, यानी ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बोला गया है गुलाबी क्रांति का संबंध किससे है? तो गुलाबी क्रांति जो है ये आपका तैंतीस का देखा जाए तो प्याज से है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला गया है कि सर क्रीक विवाद किन देशों के मध्य है? सर क्रीक विवाद जो है ये आपका भारत और पाकिस्तान के बीच में स्थित है, मतलब इसी से आपका विवाद संबंधित है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा राज्य पटकाई पहाड़ी से संलग्न नहीं है? तो पैंतीस का उत्तर आपका देखा जाए तो बताइए क्या होगा। पैंतीस का आपका हो जाएगा ऑप्शन सी त्रिपुरा। बाकी आपका मेघालय, नागालैंड ये आपका सभी यहाँ पर हो जाता है। इसमें आपका मिलान करके बताना है तो बूमल जो है ये आपका दर्रा दिया गया है, राज्य दिया गया है। तो बूमल जो है हमके बूम डिला है, मतलब बूम डिला, ये आपका अरुणाचल प्रदेश सभी को पता है। जेलेपला जो है ये आपका चला जाएगा सिक्किम, और बुमलिंगला जो है ये आपका चला जाएगा उत्तराखंड में, और शिपकिला ये आपका चला जाएगा हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन क्या है, बोला गया कि भारत में ग्रीष्मकालीन मानसून की प्रवाह की सामान्य दिशा क्या है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि लावा मिट्टियाँ किन क्षेत्रों में सर्वाधिक पाई जाती हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, गंगा का मैदान। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा एन एच फोर्टी फोर, जो कि ए आपका सही आंसर हो जाएगा। हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड दुर्गापुर की स्थापना किस देश के सहयोग से किया गया था? तो ये आपका किया गया था ब्रिटेन। क्या हो जाएगा? ब्रिटेन आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला है गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया की स्थापना कब किया गया था? तो ये आपका किया गया था उन्नीस सौ चौरासी में, जो कि ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कृषि को उद्योग का दर्जा देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो भारत का पहला राज्य याद रखिएगा ये आपका महाराष्ट्र हो जाएगा, जो कि 42 का ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गणतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? तो ये पेश किया गया था आपका जान मथाई के द्वारा, जो कि 43 का देखा जाए तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष आप सभी लोग याद रखिएगा एन के सिंह हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। निम्न में से कौन सी मुक्त बाजार यानी मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था की एक विशिष्टता है? तो 45 का ऑप्शन आपका हो जाएगा उपभोक्ता संप्रभुता, यानी उपभोक्ता संप्रभुता हो जाएगा, ए सही आंसर हो जाएगा। किन जंगलों में 1932 में भारत में पहली बार बाघों की जनगणना हुई है? तो वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। आपका उत्तर हो जाएगा पलामू। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्न में से कौन जैविक जैविक उर्वरक है? तो जैविक उर्वरक की अगर हम बात करें तो आप सब लोग याद रखिएगा सभी हो जाएगा, यानी राइजोबियम हो जाएगा, सहजीवी संबंध हो जाएगा और एजोटोबैक्टर भी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि वर्षा वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी जोरहट में। क्या हो जाएगा? जोरहट आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये आपका जाना जाता है ऑप्शन देखा जाए तो 49 का कोई नहीं है इसमें से, लेकिन इसको देख लेते हैं। कैलाश सांखला को जाना जाता है टाइगर मैन ऑफ इंडिया के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पारिस्थितिकीय तंत्र में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? ऊर्जा का प्रमुख स्रोत आप सभी लोग याद रखिएगा 50 का हो जाएगा ऑप्शन डी सूर्य प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पेट्रोल तथा डीजल के अधूरे जलने से उत्पन्न होते हैं? तो इक्यावन का उत्तर आपका हो जाएगा option A carbon monoxide. Next question क्या है, बोला गया है कि रेत और नेफ, नेफ्थलीन के मिश्रण को किसके द्वारा अलग किया जा सकता है? तो बावन का उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए ऊर्ध्वपातन। क्या हो जाएगा? ऊर्ध्वपातन। अगला है कि नीलम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? नीलम का रासायनिक सूत्र अगर बात करें तो A L two O three हो जाएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। ये बोला गया कि पानी की टंकी में फंगी को नष्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस समा किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा कॉपर सल्फेट, जो कि बी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? आधुनिक रसायन शास्त्र, तो पचपन का उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा लेवोजियर, लेवोजियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस में ऑक्सीजन अनुपस्थिति रहती है, यानी ऑक्सीजन अनुपस्थित रहती है, तो ये आपका हो जाएगा option D kerosene. Next question है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अलौह धात्विक खनिज है? तो 57 का आपका हो जाएगा ऑप्शन सी कोबाल्ट। क्या हो जाएगा? कोबाल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अति सूक्ष्म वस्तुओं को देखने के लिए प्रयोग किए जाने वाला प्रकाशीय उपकरण पूछा गया है, तो ये आपका हो जाएगा माइक्रोस्कोप, जो कि ए आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि निकट दृष्टि दोष को किस नाम से जाना जाता है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी मायोपिया। क्या हो जाएगा? मायोपिया। अगला है कि 40 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में कितना होता है? तो ये आपका होता है 104 डिग्री फ़ारेनहाइट हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। दाब की इकाई होती है, देखिए दाब की इकाई याद रखिएगा ये आपका न्यूटन प्रति वर्ग मीटर हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगला है कि टेफ्लॉन निम्नलिखित में से किसका बहुलक है? टेफ्लॉन, तो ये आपका है ऑप्शन ए यानी टेट्राफ्लोरोएथिलीन हो जाएगा, ए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला गया है कि रडार का आविष्कार के आविष्कारक कौन है? तो रडार का आविष्कारक आप सब लोग याद रखिएगा ये आपका रॉबर्ट वाटसन हो जाएगा, जो कि तिरसठ का ए आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? कौन से विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो विटामिन बी बारह, बी बारह हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंसठ, बोला गया है कि फलियां अत्यधिक पौष्टिक होती है क्योंकि इनमें प्रचुर मात्रा में क्या होता है? तो देखा जाए तो इसमें आपका प्रोटीन होता है प्रचुर मात्रा में, जो कि इसमें बहुत ही देखने को मिल जाता है। अगला है कि निम्न में से महिला सेक्स हार्मोन पूछा गया है। निम्न में से महिला सेक्स हार्मोन अगर देखा जाए तो ये आपका छाछठ का हो जाएगा ऑप्शन ए एस्ट्रोजन। क्या हो जाएगा? एस्ट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन अग्न्याशय द्वारा उत्पन्न होता है? तो ये आपका होता है ऑप्शन बी इंसुलिन। क्या हो जाएगा? इंसुलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एड्स निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है? तो एड्स जो होता है ये आपका वायरस के द्वारा ही होना चाहिए था, एक सेकंड, हो जाएगा आपका ऑप्शन बी विषाणु, जो कि वायरस होता है। अगला क्वेश्चन क्या है, बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन प्रतिस्कंदन विषों के प्रतिविष प्रतिकारक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर आपका विटामिन के हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्न में से कौन सा पादप हार्मोन का प्रयोग बौने पौधों पौधे को लंबा करने में किया जाता है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा साइटोकाइनिन हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। जानवरों के प्रति क्रूरता की रोकथाम को भारतीय संविधान की किस सूची में रखा गया है?
तो ये समवर्ती सूची हो जाएगा। अगला क्या है कि निम्नलिखित संवैधानिक उपचारों में से किसे पोस्टमार्टम भी कहा जाता है? तो पोस्टमार्टम याद रखिएगा, ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी उत्प्रेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बोला गया है कि भारत में वरीयता क्रम में निम्नलिखित में से कौन सबसे पहले आता है? तो सबसे पहले अगर देखा जाए तो तिहत्तर का आपका यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, यूपीएससी का अध्यक्ष हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला है कि एक सौ चौबीसवां संविधान संशोधन विधेयक निम्न में से किससे संबंधित है? तो एक सौ चौबीसवां की अगर हम बात करें तो ये I think होना चाहिए था आपका आरक्षण से सही है, ये आपका सही आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला कि संविधान की कार्यपालिका शक्ति निहित है किसमें? संविधान की जो कार्यपालिका शक्ति है ये देखा जाए तो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी राष्ट्रपति में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारत में महिलाओं के लिए किस जन किस राजनीतिक संस्था में स्थान आरक्षित है? तो छिहत्तर का आपका हो जाएगा option D Panchayati Raj. Next question क्या है कि सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश अपने पद से त्याग पत्र किसको लिखकर दे सकता है? तो ये राष्ट्रपति को ही देना चाहिए था, जो कि ए आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि धन विधेयक पेश किया जा सकता है किसके द्वारा? धन विधेयक जो है आप सब लोग याद रखिएगा 78 का हो जाएगा केवल लोकसभा में। क्या हो जाएगा? केवल लोकसभा में। अगला कि नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? तो ये एकदम सिंपल है, कंफ्यूज नहीं होना है आपको, एकदम साधारण बहुमत रहेगा तब भी आप इसको अच्छे से चेंज वगैरह कर सकते हैं। अगला है कि उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडा को फहराना किस अनुच्छेद के तहत एक नागरिक का मौलिक अधिकार है? तो ऑप्शन के हिसाब से आपका 80 का हो जाएगा ऑप्शन बी अनुच्छेद उन्नीस वन ए के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट किसे प्रस्तुत करता है? तो लोक लेखा जो समिति है ये जो अपना रिपोर्ट है लोकसभा के स्पीकर को सौंपता है, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान कौन होता है? तो राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का जो प्रधान होता है वो आपका यहाँ पे प्रधानमंत्री ही होता है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला कि सल्तनत काल में सार्वजनिक वितरण प्रणाली किसने प्रारंभ किया था? सल्तनत काल में तो 83 का आपका हो जाएगा ऑप्शन डी अलाउद्दीन खिलजी। बोला गया है सार्वजनिक वितरण प्रणाली, याद रखिएगा अलाउद्दीन खिलजी हो जाएगा। अगला है किसने अपनी प्रजा में गंभीरता से भेदभाव और अन्याय को समाप्त करने का प्रयास किया है? तो 84 का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी मोहम्मद बिन तुगलक हो जाएगा, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। अगला कि उन्नीस सॉरी पंद्रह सौ उनतीस में किसने दक्षिण बिहार पर आक्रमण किया लेकिन शेर खां के द्वारा परास्त किया गया है?
तो शेर खां के द्वारा परास्त किया गया है। तो 85 का हो जाएगा आपका ऑप्शन ए बहार खां। क्या हो जाएगा? बहार खां। अगला है कि मुगल काल में मुख्य काजी था, काजी के बारे में पूछा गया है मुगल काल में, तो किस नाम से विख्यात था? तो ये आपका मुख्य न्यायाधीश हो जाएगा, जो कि 86 का ए सही आंसर हो जाएगा। आज़ाद यानी भारत की आज़ादी के समय ब्रिटेन में निम्नलिखित राजनीतिक पार्टियों में से कौन सी पार्टी सत्ता में थी? तो सही आंसर आपका हो जाएगा लेबर पार्टी, जो कि बी राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि 1905 में बंगाल के विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? तो उस टाइम अगर देखा जाए तो 88 का हो जाएगा आपका ऑप्शन डी लॉर्ड कर्जन। क्या हो जाएगा? Lord Curzon. नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका के वापसी पर इनमें से किस घटना के कारण उनको प्रसिद्ध यानी प्रसिद्धि मिली थी? तो ये आई थिंक 1915 में वापस आए थे। हम्म क्या होगा? चंपारण ही हो जाएगा, जो कि आपका ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र अध्यक्षता किसने किया था? तो ये जो किया गया था स्वामी सहजानंद के द्वारा किया गया था, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला है कि देवबंद के उप विद्वान का नाम बताइए जिसने जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था। तो इक्यानवे का आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए अबुल कलाम आजाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें विधवा दहन का उल्लेख मिलता है? विधवा दहन का उल्लेख मिलता है तो बानवे का उत्तर आपका हो जाएगा भानुगुप्त का एरड़ स्तंभ अभिलेख, जो कि बी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि अशोक के किस अभिलेख में मनुष्य तथा पशु दोनों की चिकित्सा व्यवस्था का उल्लेख किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी दूसरा। अगला क्या है कि सोलंकी वंश का संस्थापक कौन था? सोलंकी वंश का संस्थापक आप सभी लोग याद रखिएगा, ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी मूलराज प्रथम। क्या हो जाएगा? मूलराज प्रथम आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो है आपका 21 जून को मनाया जाता है। अगला है कि I L O यानी अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये आपका है जेनेवा में। कहाँ पर? जेनेवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का बजट पर विचार करने एवं उसे अनुमोदित करने की जिम्मेदारी किसके पास है? तो ये जो है आपका महासभा के पास। नेक्स्ट है आपका इसमें मिलान करके बताना है, तो चलिए देख लेते हैं। देश और राष्ट्रीय चिन्ह दिया गया है, तो भारत का आपको पता है अशोक स्तंभ होना चाहिए था, जो कि सही है। जापान का आपका यहाँ पे हो जाएगा गुलदाउदी हो जाएगा। कनाडा का आपका यहाँ पे हो जाएगा मैपल लीफ हो जाएगा। फ्रांस का आपका लिली हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान आपका कौन सा है? तो ये आपका हो जाएगा एशिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान आपका गोबी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि विष्णुपद मंदिर बिहार के किस जिला में स्थित है? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी गया में। तो फ्रेंड्स आज से आप सभी लोग का ये जो है आपका पंद्रह सेट समाप्त हो गया है। कल आप सभी लोग को बताया जाएगा कौन सा सेट आपको कराया जाएगा, चाहे आपका कोई इंपॉर्टेंट सेट जो है, अब तो रिवीजन ही चलेगा क्योंकि आखिरी समय में रिवीजन ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो देखेंगे मास्टर वीडियो कोई लेकर आएंगे ताकि आपका रिवीजन हो पाएगा। Pdf download कर लीजिएगा आप सभी लोग। तो वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके बताइएगा और लाइक कर दीजिए वीडियो को, क्योंकि आप सभी लोग का एक लाइक कहीं ना कहीं मोटिवेट कर ही देता है। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।